नमस्कार, आपका आर कीचन में स्वागत है, आज हम गुलगपपा और पाप्री चाट बनाने जा रहे हैं, जो कि खाने में बहुत ही चकपटा और स्वादिश्ट लगता है, घर के समान से ही आसानी से भी गुलगपपा और पाप्री चाट बना सकते हैं देखिए इसके लिए क्या-क्या सामागरी चाहिए, चार चम्मच धनिया खड़ा, दो चम्मच जीरा, पंदरा से भी सुखी लाल मिर्च और एक निम्बू अकार का इमली लेना है, इमली को पानी में फुलने के लिए दे देंगे, और मीडियम आज पर कड़ाही गरम करके, मी चलाते रहना है, अब जीरा डालेंगे, जीरा डालकर भुनना है, जब मसाला अच्छा से भुना जाए, तब इसको कोई बरतन में निकाल लेना है, कड़ाही में नहीं छोड़ना है, ने तो मसाला और जल जाएगा, देखिए मसाला भुनकर तयार हो गया है, अब इसे कोई नहीं पीछना है, न जादा मोटा, इस तरह का होना चाहिए मसाला, अब इमिली का मीठा चटनी बनाएंगे, आधा से कम इमिली का पानी ले ले लेना है, जो भीगोए हैं सो, अधा मासान तरीका है बनाने का मीठा चटनी, इसमें किसी पचीनी डालना है, दो से तीन चमच के लिए बहुत ही ज़रूरी है, देखिए एमिली का चटनी बन कर तयार हो गया है, यह ठंडा हो जागा, तो और भी गाडा हो जाएगा, तुलगपा का मसाला बनाने के लिए, देड़ कटोरी सथेद मतर और एक कटोरी लाल चना, दोनों को भीगो लेना है, और तीन आलू कॉंटिटी आप अपने हिसाब से मतर चना अली को ले सकते हैं, अब सभी को उबाल लेंगे, मीडियम आज पर मुलायम होने तक, इसमें आधा चमच नमक डालेंगे, और थोड़ा सा हल्दी डालेंगे, नमक थोड़ा से ही डालेंगे, कि नमक जादा नहीं पर बाद में नम मसाला बनाएंगे, गुलगपपा और पाप्री चाट के लिए क्या क्या चाहिए, देखिए, काला नमक स्वादा मसाथ, दोती चमच, इंगली का पानी, एक चमच चाट मसाला, दो चमच हमने जो भूना मसाला बनाया हुओ, और एक चौथाई विंबू, तीन चार हरी मीर, बारी कटा हुआ, एक इंच अध्रक का टुकडा बारी कटा हुआ, हरा धनिया थोड़ा सा बारी कटा हुआ, एक बड़ा प्याज बारी कटा हुआ लेना है, देखिए, अब हम मसाला बनाएंगे, आलू, मतर, चना, सभी को एक बरतन में बड़ा बरतन में ले लिए हैं, गटाफ से डाला सकते हैं प्रक्षाथ अंपानी यह जो एक चोफाई निम्भु जो है उसके डालेंगे आफ इसमें कच्छा प्याज डालेंगे जो हैं बारी काट कर रखा सब नहीं है अध्रक आपका रखा सभी को डाले और अध्रक हमने रखश रखा असके सभी को डाल देंगे अरभ सबको अच्छा तरीका से मिलाएंगे मसाला नहीं हो तो चोर्डश एपड़ा पानी है उसी को डालेगा अने टेस्ट खराब हो जाएगा अब इस तरह से मसाला ब तो आप बिना चाट मसाला का भी बना सकते थोड़ा निम्बू जादा कर दीजिए गुलगप्पा का पानी बनाएंगे इसके लिए थोड़ा हरा धनिया थोड़ा सा पुदीना तीन चार हरी मीर्ट मीर्चपकना स्वाद अमसार ले सकते हैं आधा इंच अध्रक कर टुकड़ गुलगप्पा का पानी बनाने के लिए और देखिए क्या क्या समगरी चाहिए तीन चौथाई चमच चाट मसाला एक चमच चीनी एक चमच भूना हुआ मसाला स्वादन कर नमक और बचा हुआ इमली का पानी है लगवग एक कप भूंदी और एक चमच काला नमक गुलगप भेंट नमक अपता स्वादा नुसाल डालेंगे चीनी डाले से सभी बैलेन्स हो जाता है भुनामस्स डालेंगे छम्मज- नमक स्वादा नुसाल डालीए अब दो बड़ा ग्लास ठंडा पानी डालेंगे ठंडापानी बनता है बूंदी आपके पास है तो डालेए नहीं है तो कोई जरूरी नहीं है डालना सभी को अच्छा तरीका से मिलाना है देख़े पानी बनकर तयार हो गया है अब इसमें हम बूंदी डाल देंगे बूंदी औप् grease है आपके पास है तो डाल दीजिए नहीं है तो मत डालिए बहुत ही चटपटा स्वादिश्ट पानी बनकर तयार हो गया है अब हम आपको पापरी चाट बना कर दिखलाएंगे इसके लिए पापरी को प्लेट में सरिया लीजिए और उसको बीश से फोड़ लीजिए अब उसमें हमने जो मसाला बनाए है उसको कुछ अच्छा नऄं भ जल कुम स्वादिश्ट पापरी चाट बनकर तयार होगा अब इसमें मीठा कि बुली कचट्नी डालेगे है जो हम बनाये थे सभी में डाल ले ना है आब इसमें प्याज डालेंगे बार्य कटावणला सभी में प्याज डाल कर इसमें चाट मसाला डालेंगे थोड़ा थोड़ा फिर भूना मसाला डालेंगे सभी में मसाला को आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं ज्यादा कम काला नमक डालेंगे सभी में इसमें हरी मिर्च डालेंगे, मिर्च अपने स्वात के अनुसार डालिए, अगर पसंद है तो डालिए, नहीं पसंद है तो मट डालिए, इसमें दही डालेंगे, आधा दा चमिच दही डालना है, दही जादा नहीं डालना है, अब इसमें जीरो नंबर का सेव डालेंगे, यह पापड़ी चाट हमारा बनकर त्यार हो गया है अब खाने में बहुत ही चटपटा और स्वादिश्ट है अब हम आपको गुलगपपा बना कर दिखला रहे हैं बुलगपपा का पूरी का रेश्पी मेरे चैनल पर डाला हुआ है यह बहुत ही चटपटा और और कमेंट करकर लिखीए प्वापड़ी चाट में जो हमने मसाला भरे हैं वही मसाला है देखिया अब गुलगपап बनकर त्यार है नग्यों में पानी लाने वाला मज़ेदार चटपटा गुलगपपा बनकर और पापरी चाट बनकर त्यार है आप एक बर बना कर खाकर कमे कीजिए शेयर कीजिए मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए ठैंक यूँ